हे गाइस नमस्कार, आप लोगों का top ten classes के प्यारे से यूट्यूब चैनल पर आप लोगों का स्वागत है। तो गाइस आज के लेक्चर में हम लोग चर्चा करने वाले हैं एम्पियर के नियम के अनुप्रयोग के थर्ड के बारे में। अर्थात हम कह दें कि एम्पियर के नियम का जो तीसरा अनुप्रयोग है वो हम लोग आज देखेंगे। इससे पिछले वाले लेक्चर में हम लोगों ने एम्पियर के नियम के दो अनुप्रयोग देख चुके हैं, आज तीसरा अनुप्रयोग है और तीसरा अनुप्रयोग ही आपका हो सकता है लास्ट हो सकता है। तो गाइस आज की लेक्चर बेहतरीन रहने वाली है, एकदम लाजवाब रहने वाली है, एकदम आसान भाषा में आज एम्पियर के तीसरे नियम के अनुप्रयोग को हम लोग सीखेंगे। तो गाइस जो लोग नहीं जुड़े होंगे उनको जोड़िए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके आइए लेक्चर को देखते हैं, लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। आज की बेहतरीन लेक्चर है, क्या है? टोराइड के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र। तो सबसे पहले पता कीजिए कि टोराइड होता क्या है, टोराइड क्या होता है। तो गाइस इससे पिछले वाले लेक्चर में हमने बताया था प्रणालिका, प्रणालिका के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र। तो प्रणालिका क्या होती थी कि कोई धातु का छड़ रहता था, उस धातु के छड़ पर हम लोग तार के कई फेरे को लपेट देते थे। तार के कई फेरे को लपेट कर जो धातु का छड़, जो जो आप समायोजन तैयार करते थे, जो व्यवस्था तैयार करते थे, वो प्रणालिका कहलाती थी। वो क्या कहलाती थी? प्रणालिका कहलाती थी। क्या कहलाती थी? प्रणालिका कहलाती थी। अब यही यदि मान ले एक समय के लिए, यदि ये मार्कर प्रणालिका है और इस प्रणालिका के एक सिरे को दूसरे सिरे से ले आके जोड़ दें, एक सिरे को दूसरे सिरे से ला के जोड़ दें, तो क्या कहलाता है? टोराइड कहलाता है। अर्थात प्रणालिका के दोनों सिरों को जोड़ दिया जाए, प्रणालिका के प्रणालिका के दोनों सिरे, ये वाला सिरा और ये वाला सिरा, दोनों दोनों सिरों को जोड़ दें तो क्या कहलाता है? टोराइड कहलाता है। क्या कहलाता है? टोराइड कहलाता है। तो गाइस आइए समझते हैं, पहले इसको टोराइड की डेफिनेशन लिख देते हैं। तो गाइस जो हमने यहाँ पर लिखा है कि प्रणालिका के दोनों सिरे को जोड़कर बनाया गया एक वृत्ताकार कुंडली टोराइड कहलाता है, तो वो आपको यहाँ पर चित्र में दिखाई पड़ रहा है, या तो आपको स्क्रीन पे दिखाई पड़ रहा होगा कि जो भी कोई आपका क्या होता है, प्रणालिका होता है, जब उसके दोनों सिरे को जोड़कर एक वृत्ताकार नाम की कुंडली, एक वृत्ताकार कुंडली तैयार कर देते हैं, तो वो प्रणालिका नहीं, वो टोराइड कहलाती है। क्या कहलाती है? टोराइड कहलाती है। अब ध्यान से समझिएगा, जब टोराइड के एक जब टोराइड को जो है हम लोग किससे जोड़ते हैं? बैटरी से जोड़ देते हैं। जब टोराइड को हम लोग क्या करते हैं, किसी बैटरी से जोड़ देते हैं, तो टोराइड के अंदर क्या होने लगता है? धारा प्रवाहित होने लगती है। तो टोराइड के अंदर क्या होने लगती है? धारा प्रवाहित होने लगती है। तो गाइज मेन टॉपिक यहां पर आता है, जब टोराइड के अंदर धारा प्रवाहित होती है तो धारा की दिशा ज्ञात की जाएगी। तो गाइज इससे पिछले वाले लेक्चर में हमने बताया था कि जो धारा बाहर की तरफ निकलेंगी उस धारा को हम लोग डॉट से व्यक्त करेंगे और जो धारा अंदर की तरफ प्रवेश करेंगी उसे हम क्रॉस से दिखाएंगे। एक बार पुनः रिपीट करते हैं, जो धारा पृष्ठ के लंबवत बाहर की तरफ निकलेंगी अर्थात जो धारा पृष्ठ से बाहर आती रहेंगी उस धारा को हम लोग डॉट से व्यक्त करेंगे और जो धारा पृष्ठ के लंबवत अंदर की तरफ प्रवेश करेंगी उस धारा को हम लोग क्रॉस से दिखाएंगे। तो यहाँ मेन चीज ये है, एकदम बढ़िया सा है, आप यहाँ से देख के बता सकते हैं। गाइस ध्यान दीजिएगा, इस जब इस बैटरी के प्लस सिरे से इस बैटरी के प्लस सिरे से करंट फ्लो हुआ होगा तो ये I current जब इस इस टोराइड के पहले फेरे में प्रवेश की, जब इस टोराइड के पहले फेरे में प्रवेश की तो आप यहाँ देख सकते हैं कि टोराइड के जब पहले सिरे में प्रवेश की तो यहाँ पर जो धारा है वो लंबवत क्या हो रहा है। गाइस ध्यान से देखिएगा, यहाँ से जब इस पृष्ठ पे पहुंची तो यहाँ से धारा लंबवत क्या कर रहा है, बाहर की तरफ निकल रहा है। यहाँ पर धारा क्या हो रहा है, लंबवत बाहर की तरफ निकल रहा है। गाइस यहाँ पर भी देखिए, ये जो धारा है हर एक सिरे पर ये लंबवत क्या हो रही है, बाहर की तरफ निकलने का प्रयास कर रहा है। अर्थात इस वाले पृष्ठ पर इस वाले पृष्ठ पर इस टोराइड के जो निचली वाली पृष्ठ है उसमें जो धारा है वो लंबवत बाहर की तरफ निकल रही है और जो ये टोराइड का बाह्य पृष्ठ है, ये जो टोराइड का बाह्य पृष्ठ है, इस टोराइड के बाह्य पृष्ठ पर ये धारा जो है लंबवत अंदर की तरफ क्या कर रही है, प्रवेश कर रही है। आप देखिए, यदि धारा इधर से इधर बाहर निकली तो निकलने के बाद जब इस पृष्ठ पे पहुंचती है तो ऐसा लग रहा है कि इस पृष्ठ से धारा अंदर की तरफ प्रवेश कर रही है और अंदर वाले पृष्ठ से धारा बाहर की तरफ क्या हो रही है, निकल रही है। गाइस इस बात को आप जरूर क्लियर कर लीजिएगा कि जो धारा है वो इस टोराइड के आंतरिक वाले पृष्ठ पर क्या हो रही है, बाहर की तरफ निकल रही है। हमेशा धाराएं की जो दिशा है वो बाहर की तरफ निकलती हुई दिखाई पड़ रही है और जो आपकी बाह्य वाला पृष्ठ है, ये वाला जो पृष्ठ है, इस पृष्ठ पर धारा जो है अंदर की तरफ प्रवेश कर रही है। इस टोराइड को हम लोग एक दूसरा रूप देंगे जिसके माध्यम से हम लोग अपना आज ये डेरिवेट करने वाले हैं। तो इसको हम लोग एक दूसरा माध्यम दे रहे हैं। तो चलिए इस टोराइड को एक दूसरा रूप दे रहे हैं, ध्यान से देखिएगा। ये टोराइड का आंतरिक पृष्ठ हो गया। फिर बात करते हैं टोराइड के बाह्य पृष्ठ की। किसकी बात करते हैं? टोराइड के बाह्य पृष्ठ की। ये हो गई टोराइड का क्या, बाह्य पृष्ठ।
ध्यान समझिए, ये टोराइड का आंतरिक पृष्ठ, ये टोराइड का बाह्य पृष्ठ, देखिए यही बना है। अब जो तार में धाराएं प्रवाहित हो रही थी, तार की जो दिशाएं थी उसको निर्धारित करते हैं। हमने क्या बताया कि जो धारा लंबवत बाहर की तरफ निकलेंगी उसे हम डॉट डॉट से दिखाएंगे। तो इस तार के पृष्ठ पर जो धारा की दिशा है उसे हम लोग किससे दिखा देते हैं, डॉट से दिखा देते हैं। किससे दिखा देते हैं, डॉट से दिखाते हैं। चलिए ध्यान समझिए, ये धाराएं की दिशा हो गई। और जो बाह्य पृष्ठ है उस बाह्य पृष्ठ पर धारा की दिशा क्या है, उस बाह्य पृष्ठ पर जो धारा की दिशा है उसे क्रॉस से दिखाते हैं, क्योंकि उस बाह्य पृष्ठ से धारा क्या कर रही थी, लंबवत अंदर की तरफ क्या कर रही थी, प्रवेश कर रही थी। इस प्रकार हम लोग डायग्राम को क्या करते हैं, तैयार करते हैं। अब बात आती है कि इस टोराइड के कारण जो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो रहा है वो हमको ज्ञात करना है। तो इस टोराइड के कारण तीन स्थिति हो सकती है, तीन स्थिति पर चुंबकीय क्षेत्र आपको ज्ञात करना पड़ेगा। वो तीन स्थिति क्या हो सकती है कि मान लेते हैं इस टोराइड के, इस टोराइड से कुछ दूरी पर एक बिंदु P ले लें, टोराइड से कुछ दूरी पर एक बिंदु क्या ले लें, P ले लें, जिस पे हमको क्या ज्ञात करना है, चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना है। मान लेते हैं कि टोराइड से कुछ दूरी पर एक बिंदु क्या है, P है, जिस पे हमको क्या ज्ञात करना है, चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना है। तो एक बात यहां पर चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करेंगे, ठीक। उसके बाद मान लेते हैं कि इस टोराइड इस टोराइड के जो अंदर एक भाग है, इस टोराइड के कारण जो एक अंदर है यहां पर चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात किया जाएगा। एक बार ध्यान समझिएगा, एक बार मानेंगे कि टोराइड के अंदर कोई एक बिंदु क्या है, ये P, ये P था, ये टोराइड के अंदर कोई एक बिंदु Q है। आप इस पे बताइए चुंबकीय क्षेत्र क्या होगा। एक बिंदु मान लेंगे कि टोराइड के पृष्ठ पर, टोराइड के अक्ष पर, टोराइड के अक्ष, तो अक्ष क्या होगा, टोराइड का मध्य भाग ही क्या कहलाएगा, अक्ष कहलाता है। तो पहले हम अक्ष का निर्माण करते हैं। तो यदि एक बिंदु कह दे कि एक बिंदु आपका क्या है, टोराइड के अक्ष पर स्थित है, आप बताओ ये टोराइड के अक्ष पर जो बिंदु स्थित है उस बिंदु का नाम क्या है, आर है। तो इन तीन स्थिति पे आपको टोराइड के कारण चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना है। किसके नियम से, एम्पियर के नियम से। किसके नियम से, एम्पियर के नियम से। तो ध्यान से समझिएगा, एक बार डायग्राम समझ गए तो सारी चीज क्लियर हो जाएगी, कहीं भी कोई डाउट नहीं रह जाएगा। ध्यान से एक बार पुनः डायग्राम को समझाते हैं। हमने क्या बताया कि कोई टोराइड होता है, टोराइड कैसे बनता है, कोई प्रणालिका होती है, प्रणालिका के दोनों सिरों को जोड़कर एक वृत्ताकार कुंडली दे देना ही क्या कहलाता है, टोराइड कहलाता है। अब टोराइड जो होता है उसको हम लोग बैटरी से जोड़ते हैं, तो टोराइड में धारा प्रवाहित होती है। टोराइड में क्या होती है, धारा प्रवाहित होती है। तो टोराइड में दो पृष्ठ है, एक पृष्ठ अंदर की तरफ है, एक पृष्ठ बाहर की तरफ है। तो हर एक पृष्ठों पर धारा की दिशा ज्ञात करते हैं। क्या ज्ञात करते हैं, धारा की दिशा। तो जब इस तार से धारा गई तो इस पृष्ठ पे जब पहुंची, तो इस पृष्ठ पे पहुंची तो इस पृष्ठ से क्या हो रही, धारा ये बाहर की तरफ निकल रही है। देखिए ये जो धारा है ये क्या हो रही है, बाहर की तरफ निकल रही है। फिर उसके बाद अगले पृष्ठ पे, इस वाले पृष्ठ से देखिए, इस वाले तार के फेरे से इस वाले तार के फेरे पे धारा अंदर की तरफ प्रवेश कर रही है। तो हमने देखा कि सभी जगह ऐसे हो रहा था कि तार के आंतरिक पृष्ठ से धारा बाहर की तरफ निकल रही थी और बाह्य पृष्ठ से धारा अंदर की तरफ प्रवेश कर रही थी। तो इस टोराइड को हमने इस रूप में बदल लिया और टोराइड के बाह्य पृष्ठ पे जो धारा बाहर अंदर की तरफ आ रही थी उसे हमने क्रॉस से दिखा दिया, और जो टो, टोराइड के आंतरिक पृष्ठ पे धारा बाहर की तरफ निकल रही थी उसे हमने डॉट से दिखा दिया। इतनी बात समझ में आई। तो बात उठा कि इस टोराइड के कारण जो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा वो क्या होगा। तो इस टोराइड के कारण चुंबकीय क्षेत्र तीन स्थिति पर उत्पन्न हो सकता था। एक तो P पर जो कि टोराइड से कुछ दूरी पर है, ठीक, एक तो भैया क्यू बिंदु Q पर जो कि टोराइड के अंदर ही है, ठीक, उसके बाद एक टोराइड के अक्ष पर जो कि टोराइड के मध्य पर स्थित है। तो इन तीनों स्थितियों पर चुंबकीय क्षेत्र चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करेंगे किसके नियम से, एम्पियर के नियम से। तो एम्पियर का नियम लगाने से पहले एक बात ध्यान से समझिएगा कि एम्पियर के नियम का एम्पियर का नियम क्या होता है। रेखीय समाकलन B into D L equal to क्या बताया गया है, म्यू नॉट आई होता है। ये तो हो गया एम्पियर का नियम। पर बात ये होता है कि एम्पियर के नियम के अनुसार जिस बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना रहता है उस बिंदु पर एक एम्पियर पथ का क्या करते हैं, निर्माण करते हैं। इस बात को आप गौर से अपने दिमाग में बैठा के रखिएगा कि एम्पियर के नियम से जिस बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना रहता है उस बिंदु P पर या Q पे, R पे, उस बिंदु पर एक एम्पियर पथ का क्या करते हैं, निर्माण करते हैं। तो गाइस ध्यान से समझिएगा, सबसे पहले बात होगी बाह्य बिंदु P पर, कुछ मीटर दूरी पर, टोराइड से कुछ दूरी पर जो बिंदु P है उस पे चुंबकीय क्षेत्र क्या होगा। तो सबसे पहली टॉपिक है टोराइड से कुछ दूरी पर। सबसे पहली टॉपिक टोराइड से कुछ दूरी पर स्थित बिंदु P पर चुंबकीय क्षेत्र। तो हमने क्या बताया, जब हम इस पे चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना रहेगा तो जो चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात होगा तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस पे एम्पियर का नियम लगाने के पहले इस पे एक एम्पियर पथ का क्या करेंगे, निर्माण करेंगे। तो गाइस ध्यान से समझिएगा, ये आपका क्या है, एम्पियर पथ। ये क्या है, इस बिंदु P के लिए क्या है, एम्पियर पथ। इस बिंदु P के लिए क्या है, एम्पियर पथ। अब यहां पर हम लोग एम्पियर का नियम लगा सकते हैं। तो गाइस एक बात ध्यान से समझिए, जरा सा थोड़ी सी बात समझने वाली बात है। थोड़ी सी बात क्या है कि जो भी होगा, ध्यान से अगर देखा जाए तो जो यहां बिंदु P पर बात हो रही है, जो बिंदु P पर चुंबकीय क्षेत्र की बात हो रही है, वहां पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करने से पहले एम्पियर का नियम लगाएंगे। B into D L, B into D L equal to क्या होता है, म्यू नॉट आई होता है। ध्यान से समझिएगा, ठीक। अब बातें क्या आती हैं, तो गाइस ध्यान से समझिएगा कि इस टोराइड के जो बाहर बिंदु P है, इस बिंदु P पर जो चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना है, इसके लिए जो आपने ये एम्पियर पथ का निर्माण किया है, टोराइड के बाहर जो बिंदु P है उस पे जो चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना है, ये जो बिंदु P पर आपने एक एम्पियर पथ का निर्माण किया है, इस एम्पियर पथ के लिए इस एम्पियर पथ के लिए हम लोग जो है ये नियम लगाएंगे। तो यहां पर आपको पता होगा म्यू इंटू ऐसे होता है, ये एम्पियर का नियम क्या होता है, आप समेशन आई का मतलब होता है धाराओं का कुल योग। तो इस पथ के लिए हम लोग इनके नियम का लगाने वाले हैं, इनके नियम को लगाने वाले हैं। तो गाइस ध्यान से समझिएगा, आपने किरचॉफ के नियम में पढ़ा था कि जो धाराएं जो होती हैं, यदि एक धारा संधि के समीप आ रही हैं, संधि के पास आ रही हैं, उसे आप प्लस मान लेते हो, तो जो संधि से दूर जाती हैं, जो संधि से दूर जाती हैं उसे आप क्या मानते हो, ऋणात्मक मानते हो। क्या मानते हो, ऋणात्मक मानते हो। अर्थात यदि संधि के समीप आने वाली धारा धनात्मक है तो संधि से दूर जाने वाली धारा ऋणात्मक होती है। तो इस सिद्धांत को याद रखिएगा। अब आप यहां देखिए, इस एम्पियर पथ के लिए इस टोराइड में दो धाराएं उपलब्ध हैं। फिर से इस एम्पियर पथ के लिए इस टोराइड के अंदर दो धाराएं उपलब्ध हैं। एक धारा जो है लंबवत बाहर की तरफ निकल रहा है, यदि आप उसे प्लस मान लेंगे तो दूसरी धारा जो है वो लंबवत अंदर की तरफ प्रवेश कर रहा है, अर्थात उसे आप क्या मान लोगे, आई मान लो, माइनस आई मान लोगे या तो माइनस मान लोगे। तो जितनी धाराएं प्रवेश कर रही हैं उतनी धाराएं बाहर की तरफ निकल जा रही हैं, अर्थात धाराओं का योग क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। एक बार पुनः समझिएगा, जितनी धाराएं यदि इससे इस ये बिंदु क्या बता रहा है कि यहां से एक धारा बाहर की तरफ निकली है, और ये क्रॉस क्या बता रहा है कि यहां से एक धारा अंदर की तरफ प्रवेश की है। ये देखो इस बिंदु से ये धारा बाहर की तरफ निकल रही है। और इधर ध्यान दीजिए, एक मार्कर और ले लेते हैं आपके लिए, ये देखिए, अब आप देखिए इस बिंदु से ये धारा बाहर की तरफ निकल रही है, फिर उसके बाद ये इस धारा का विपरीत धारा, इस धारा का विपरीत धारा फटाक से अंदर की तरफ प्रवेश कर जा रही है। ऐसे ही सभी जगह प्रोसेस होने वाले हैं। तो जितनी धाराएं लंबवत बाहर की तरफ निकल रही हैं उतनी धाराएं लंबवत अंदर की तरफ क्या कर रही हैं, प्रवेश कर रही हैं। इसलिए धाराओं का योग क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा।
आइए इसको एक चित्र के माध्यम से भी थोड़ा सा समझने का प्रयास करते हैं गाइस, तो ध्यान से देखिएगा। अब आप इधर देखिए क्या बात करते हैं। यदि मैं एक ऐसा पथ ले लूं, ए ऐसा पथ, ठीक, इस पथ से एक धारा अंदर की तरफ ऐसे प्रवेश की, फिर उसके बाद दूसरी धारा इससे ऐसे बाहर की तरफ क्या हो गई, निकल गई, फिर एक धारा इधर से प्रवेश की और इधर से एक धारा क्या हो गई, बाहर की तरफ निकल गई। यदि आप इसे आई आई मानते हो, दोनों आई आई धारा थी, यदि ये प्लस है तो दूसरी क्या हो जाएगी, माइनस आई हो जाएंगी, दूसरी धाराएं क्या हो जाएंगी, माइनस आई हो जाएंगे। तो इन दोनों का योग, इन दोनों का योग क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। इन दोनों का योग क्या हो जाएगा, शून्य होगा ना। तो इसी प्रकार इस बाह्य एम्पियर पथ के लिए बिंदु P पर जो एम्पियर पथ का निर्माण किया गया है उस पथ के लिए धाराओं का योग क्या होगा, शून्य होगा। अब आइए बातें आगे बढ़ाते हैं और एम्पियर के नियम का अनुप्रयोग कर लगाते हैं। तो एम्पियर के नियम के अनुप्रयोग से, एम्पियर के नियम से रेखीय समाकलन B into D L, ठीक, mu mu naught summation I, ठीक। तो ध्यान से समझिएगा, इस पथ के लिए धाराओं का योग क्या है, शून्य है। तो लिखेंगे चूंकि, ठीक, चूंकि P पर बने एम्पियर पथ के लिए बने एम्पियर पथ के लिए पथ के लिए समेशन आई समेशन आई क्या है, शून्य है। समेशन आई क्या है, शून्य है। मैंने समझाया कैसे शून्य है। उसके बाद तब क्या हो जाएगा, रेखीय समाकलन B into D L equal to क्या हो जाएगा, इधर ध्यान दीजिए, यहाँ म्यू not I, यहाँ म्यू not I, तो ये म्यू नॉट इसका इंटू क्या कर देंगे, जीरो। तो सब मिला जुला के क्या हो जाएगा, रेखीय समाकलन B into D L जो होगा, यहाँ पर जो चुंबकीय, इसको हम लोग क्या करते हैं, इसका समाकलन करेंगे, तो हम कह सकते हैं रेखीय समाकलन B into D L जो होगा वो किसके बराबर हो जाएगा, जीरो के। अतः जो चुंबकीय क्षेत्र होगा वो किसके बराबर हो जाएगा, शून्य के बराबर हो जाएगा। किसके लिए, कब की बात हुई, जब बात हुई टोराइड से कुछ दूरी पर, अर्थात टोराइड से कुछ भी दूरी, चाहे जितनी दूरी पर अगर आप पथ लोगे तो वहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। क्यों चुंबकीय क्षेत्र शून्य होगा, क्योंकि जितनी धाराएं बाहर से अंदर की तरफ जा रही उतनी अंदर से बाहर की तरफ निकल रही, इसलिए चुंबकीय क्षेत्र क्या हो जाता, शून्य हो जाता है। अब बातें करते हैं टोराइड के अंदर जो बिंदु Q है उस पे, तो उसको हम लोग क्या करते हैं, मूव करते हैं। अगर आपने इसका स्क्रीनशॉट नहीं लिया है तो तुरंत लीजिए, फिर उसको हम लोग मूव करने वाले हैं। तो गाइस ध्यान दीजिएगा, सेकेंड स्थिति आपके लिए यहाँ पर तैयार करते हैं हम लोग। सेकेंड स्थिति यहाँ, ठीक। सेकेंड स्थिति क्या है कि टोराइड के अंदर, टोराइड के अंदर टोराइड के अंदर बिंदु Q पर, बिंदु Q पर। तो ध्यान से हमने आपको क्या बताया कि जिस बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना रहता है उस बिंदु पर एक एम्पियर पथ का क्या करते हैं, निर्माण करते हैं। एक एम्पियर पथ का क्या करते हैं, निर्माण करते हैं। थोड़ा सा आप लोग बढ़िया से बनाइएगा, क्या करते हैं, एक एम्पियर पथ का निर्माण करते हैं। तो ध्यान से समझिए, एक बात आप देखिए, एक बात आप जरा सा देखिए, जो इस बिंदु Q के लिए, जो इस बिंदु Q के लिए आपने ये एम्पियर पथ का निर्माण किया है, जो इस बिंदु Q के लिए आपने जो एक एम्पियर पथ ये निर्माण किया है, क्या इस एम्पियर पथ के अंदर कोई धारा आ रही है? क्या इस एम्पियर पथ के अंदर कोई धारा आ रही है? ध्यान से समझिए, मैंने आपसे क्या पूछा, क्या जो इस एम्पियर पथ का निर्माण किया गया है इस एम्पियर पथ के अंदर क्या धारा आ रही है? कोई भी धारा शामिल है? टोराइड में जितनी धाराएं प्रवाहित हो रही हैं कोई भी धारा इस पथ के लिए नहीं है, अर्थात यहाँ पर धारा ही नहीं प्रवाहित हो रही है। जब धारा ही नहीं बह रही है तो चुंबकीय क्षेत्र कहाँ से उत्पन्न होगा? अर्थात टोराइड के अंदर, टोराइड के अंदर किसी भी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र शून्य होता है। क्यों? क्योंकि टोराइड के अंदर जो पथ का निर्माण किया जाता है उसमें धारा प्रवाहित नहीं होती है, इसलिए वहां चुंबकीय क्षेत्र क्या हो जाता है, शून्य हो जाता है। तो इसको भी हम लिख लेंगे। तो इस बात को आप समझे, इस बात को समझ में आ रहा है ना कि ये जो आपने एम्पियर पथ बनाया है, इस एम्पियर पथ से ये भी धारा बाहर है और ये भी धारा बाहर है, इस एम्पियर पथ के अंदर कोई भी धाराएं शामिल नहीं है, इसलिए बिंदु Q पर चुंबकीय क्षेत्र क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। तो इसे आप ऐसे लिख सकते हैं कि टोराइड के अंदर जो बिंदु Q है उस पे जो चुंबकीय क्षेत्र होगा B into D L, वो म्यू नॉट क्या होता है, समेशन आई। तो यहाँ समेशन आई, समेशन आई नहीं, आई ही जीरो है। क्या है, आई ही जीरो है, धारा वहाँ प्रवाहित हो ही नहीं रही है। तो रेखीय समाकलन B into D L equal to क्या हो जाएगा, जीरो। तो सेकंड स्थिति पर भी चुंबकीय क्षेत्र का मान क्या हो गया, शून्य हो गया। अब बात करेंगे थर्ड स्थिति की, टोराइड के अक्ष पर। समझिए, अब बात करते हैं आर पर। तो ध्यान से देखिए, इस बिंदु आर पे आपने एक एम्पियर पथ का निर्माण किया है जो कि क्या कर रहा है, टोराइड के अक्ष का काम कर रहा है, जो रेड कलर से हमने आपको दिखाया है। ध्यान से समझिएगा, हमने आपको क्या कहा, इस बिंदु आर पे चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना है और इस बिंदु आर के लिए हमने एक एम्पियर पथ का निर्माण किया है और ये एम्पियर पथ टोराइड के अक्ष के भांति व्यवहार कर रहा है। तो ध्यान से समझिएगा, अब इस पे हम लोग एम्पियर का नियम लगाएंगे। तो एम्पियर के नियम से क्या हो जाएगा, एम्पियर के नियम से रेखीय समाकलन B into D L equal to क्या होता है, म्यू नॉट आई होता है, या समेशन आई भी आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और मिला जुला के समेशन आई का मान क्या आएगा, आई ही आएगा। तो धाराओं का योग क्या हो जाएगा, आई हो जाएगा। अब बात करते हैं, ध्यान से समझिए, इस पक्ष को हल करते हैं।
अब इसे हम लोग क्या करेंगे, हल करेंगे। तो इसे हम क्या लिख सकते हैं, B into D L into cos theta. हमने ऐसा कई बार इससे पिछले वाले डेरिवेशन में कई बार किया है। इक्वल टू क्या हो जाएगा, म्यू नॉट आई। तो सबसे पहले यहाँ पता करें थीटा क्या है, B और डी एल के बीच कोण कितना बन रहा है। तो ध्यान से समझिएगा, यदि हम बात करें इस बिंदु P पर एक अल्पांश भाग, एक अल्पांश भाग मान लेते हैं ये डी एल है, ये एक अल्पांश भाग क्या मान लेते हैं, डी एल है। तो इस अल्पांश भाग और इस अल्पांश भाग के कारण जो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हुआ है, इस चुंबकीय क्षेत्र की दिशा भी इधर के ही तरफ है। जैसे आप एक अल्पांश भाग डी एल यहाँ पर लेंगे तो इसके कारण जो चुंबकीय क्षेत्र बी होगा वो इधर के ही तरफ होगा। आप एक अल्पांश भाग यहाँ पर ले रहे हैं तो इसके कारण जो चुंबकीय क्षेत्र बी होगा इधर। अर्थात कहने का मतलब है गाइज कि जिस दिशा में डी एल है उसी दिशा में चुंबकीय क्षेत्र भी है। जिस दिशा में डी एल की दिशा अर्थात अल्पांश की दिशा है उसी दिशा में चुंबकीय क्षेत्र बी भी है। अर्थात हम कह सकते हैं कि बी और डी एल के बीच का जो थीटा कोण है वो क्या है, शून्य है। यहाँ थीटा क्या है, शून्य है। तो यहाँ थीटा के स्थान पे जब शून्य रख देंगे तो कास जीरो अंश का मान एक होता है। कास जीरो अंश का मान क्या होता है, एक होता है। तो आपके सामने क्या मिल जाएगा, रेखी समाकलन B into D L equal to mu naught I आ जाएगा। यहाँ से b को कर देंगे बाहर क्योंकि b का समाकलन होने वाला नहीं है। तो क्या आ जाएगा, इंटीग्रेशन ऑफ डी एल क्या हो जाएगा, डी एल इक्वल टू कितना आ गया, म्यू नॉट आई हो गया। कितने आ गए भैया, म्यू नॉट आई हो गया। इतनी बात समझ में आया, म्यू नॉट कितने हो गए, आई हो गए। अब आप ध्यान से समझिए, ये जो डी एल है ये एक छोटा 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 कई भाग होंगे, तो छोटे छोटे भाग मिलकर वृत्त की परिधि का निर्माण कर देंगे। अर्थात ये जो इंटीग्रेशन ऑफ डी एल है वो किसके बराबर हो जाएगा, two pi r, two pi r. तो ध्यान से समझिएगा, ये वृत्त की क्या हो जाएगी, त्रिज्या, तो टू पाई are ये तो यहाँ पर रखते हैं, b into कितना हो जाएगा, two pi r equal to mu naught I. यहाँ से b का मान निकालना है तो इनको इधर की तरफ पक्षांतर कर देंगे, इनको इधर की तरफ क्या कर देंगे, पक्षांतर करेंगे। तो b बराबर कितना आ जाएगा, म्यू नॉट आई बटे कितना आ जाएगा, two pi r, mu naught I बटे क्या आ गया, टू पाई are. तो इस प्रकार आपने क्या निकाल लिया, टोराइड के अक्ष पर चुंबकीय क्षेत्र निकाल लिया। क्या निकाल लिए, टोराइड के अक्ष पर चुंबकीय क्षेत्र का परिमाण निकाल लिए। यदि हम मान ले कि जो अभी हमने डायग्राम बनाया था, जो हमने मूव कर दिया, हटा दिया, उसमें आपने देखा था ना तार के कई फेरे लपेटे गए थे। तो यदि हम मान ले कि तार के फेरों की संख्या क्या है, एन है। यदि मान ले लपेटे गए फेरों की संख्या क्या है, एन है। माना माना तार के फेरों की संख्या n है, माना तार के फेरों की संख्या कितनी है, n है, ठीक, ध्यान से समझिएगा, n है। तो यदि एक फेरे में आई धारा प्रवाहित हो रही है, एक फेरे में आई धारा प्रवाहित हो रही है, तो मिला जुला के हम बात करेंगे तो n फेरे में कितनी धारा प्रवाहित हो जाएगी। जैसे एक किताब की मूल्य पांच रुपए है तो दो किताब की मूल्य दस, तीन किताब की पंद्रह, चार किताब की बीस, तो धीरे धीरे वैसे बढ़ता जाता है। उसी प्रकार एक तार तार की फेरों की संख्या n है और एक फेरे में I current प्रवाहित हो रहा है तो n फेरे में कितना हो जाएगा, एन आई हो जाएगा। तो लिखेंगे n फेरे में प्रवाहित धारा, n फेरे में प्रवाहित धारा कितनी हो जाएगी, एन आई हो जाएगी, एन आई हो जाएगी। क्या हो जाएगी, एन आई हो जाएगी। अब बात करते हैं एन आई नहीं, अब हमको चाहिए तार के एक भाग में, तार के एक भाग में प्रवाहित धारा का मान। तो बात करते हैं एकांक क्षेत्र में या एकांक भाग में प्रवाहित होने वाली धारा, तार के एकांक भाग में प्रवाहित होने वाली धारा। गाइस देखते हैं, यदि मान लें, माना फेरों की संख्या क्या हो, एन हो, माना फेरों की संख्या कितनी हो, एन हो, फेरों की संख्या क्या हो, कैपिटल एन हो, तो क्या हो जाएगा, बी इक्वल टू हो जाएगा म्यू नॉट एन आई बटे कितना हो जाएगा, टू पाई are. यहाँ ध्यान दीजिए, यदि फेरों की संख्या कितनी हो, एन हो, तो क्या हो जाएगा, म्यू नॉट एन आई बटे टू। हे गाइस, तो आज का लेक्चर जो है हम लोग यहाँ पर समाप्त करते हैं। हमने जो टोराइड के अक्ष पर जो चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात किया था वो आपका व्यंजक ये है, जहां जो एन है वो फेरों की संख्या, आई धारा है, आर क्या है, त्रिज्या है। तो गाइस आज की लेक्चर आपको जरूर पसंद आई होगी, और पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा, और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्तों के साथ एक बार वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक वीडियो देखिए, एंजॉय कीजिए। Thank you all dear student.